बच्चों, जैसे कि अभी तक हमने संक्रामक रोग, असंक्रामक रोग की बात की, हमने एक और भी बहुत खतरनाक बीमारी एड्स की बात की। अब हम बात करते हैं एक और खतरनाक बीमारी की, वो है कैंसर। और ये कैंसर जो है पूरे विश्व में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। प्रतिवर्ष जो है 11 लाख मरीज जो है वो आ, मतलब दर्ज होते हैं, रजिस्टर्ड होते हैं और बहुत ज़्यादा मौतें जो हैं वो इस कैंसर के कारण होती हैं। तो बच्चों अभी हम इस कैंसर के बारे में जानेंगे, कैसे होता है, क्या लक्षण है इसके, इसका इलाज कैसे होता है, तो उसकी हम बात करेंगे। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम सजीवों का एक मुख्य लक्षण होता है वृद्धि करना, और ये वृद्धि जो है, कहना चाहिए कि जब ये कोशिका विभाजन होता है तो कुछ का ये प्रजनन का तरीका भी है, यानी कोशिका का विभाजन की जब हम बात करते हैं तो ये वृद्धि के ज़रिए जो है कोशिका का विभाजन होता है। अब कोशिका विभाजन जो हो रहा है उसमें क्या होता है, कोशिकाएं अपने ही समान दूसरी कोशिकाएं बनाती हैं। आप ये भी जानते हो कि हम सबका शरीर जो है अरबों खरबों कोशिकाओं का बना होता है और प्रत्येक कोशिका का एक अपना अलग काम होता है, आवश्यकता अनुसार वे काम करती हैं। और फिर एक महत्वपूर्ण बात हमें नोट करनी चाहिए कि इनका जो एक स्पेसिफिक लाइफ रहती है, यानी कि एक निश्चित उम्र रहती है, अवधि रहती है, जीवन अवधि रहती है, तो ये जीवन अवधि जैसे ही मतलब पूरी होती है फिर ये ख़त्म हो जाती है। उससे पहले जो है ये प्रजनन भी इनके ज़रिए जो है वो होता है। तो ये एक सामान्य सी प्रक्रिया है सजीवों में होने वाली। लेकिन क्या होता है कि जब ये सामान्य प्रक्रिया कोशिका के विभाजन की, जिसके ज़रिए जो है वृद्धि और प्रजनन होता है, तो ये यदि असामान्य हो जाए, एबनॉर्मल तरीके से हो जाए, असामान्य तरीके से हो जाए, तो ये एक कैंसर का कारण बनता है। तो यदि हम कहा कहें कि कैंसर क्या है, तो कैंसर जो है वो असंगठित ऊतकों की वृद्धि है। माने ऊतक जो है वो असंगठित, अकंट्रोल, अनकंट्रोल्ड वे में क्या कर रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, जिनको ट्यूमर कहा जाता है। ठीक है, तो ये जैसे आप पिक्चर भी देख रहे हो कि ये जो नॉर्मल जो कोशिकाएं हैं उससे ऊपर में जो एक अलग तरीके की कोशिकाएं दिखाई दे रही हैं, वो जो है लगातार विभाजन करते रहती हैं और एक गांठ का रूप ले लेती हैं, एक ट्यूमर का रूप ले लेती हैं, और वही जो है वो कैंसर होता है। तो आपने अब ये समझ लिया कि कैंसर क्या है। अब कैंसर जो है वो दो प्रकार का होता है, एक है बिनाइन कैंसर, एक बिनाइन कैंसर, और दूसरा जो है वो मैलिग्नेंट कैंसर है। बिनाइन कैंसर जो है वो आ, कहना चाहिए कि वो उसका जो स्थान है वो लिमिट रहता है, यानी जिस स्थान पर ये प्रोड्यूस हुआ वो उसी स्थान तक सीमित रहेगा, वो बाकी और जगह में नहीं फैलता है। तो कहना चाहिए इससे जो क्षति होती है हाँ, शरीर को वो मामूली होती है, कम होती है। कंपैरेटिवली मैलिग्नेंट कैंसर के, मैलिग्नेंट कैंसर जो है बहुत ही खतरनाक होता है। तो ये क्या होता है, मैलिग्नेंट कैंसर जो है वो एक जगह पर बनता है, ट्यूमर वो बनता है और वो ट्यूमर जो है फिर वो एक जगह से आ, कहना चाहिए वो बन गया, फिर वो ट्यूमर सेल्स ब्लड के ज़रिए जो है और जगह आ, फैल जाती हैं और वहाँ भी फिर वो ट्यूमर्स बनाने लग जाती हैं। तो ये मैलिग्नेंट टाइप का कैंसर होता है। अब मैलिग्नेंट टाइप के कैंसर की हम और बात करते हैं, जैसे चूंकि ये कोशिकाएं बहुत तेज़ी से विभाजित होती हैं, तेज़ी से विभाजन जो है इनका गुण है, है ना। तो अब इनको विभाजन के लिए क्या चाहिए, जैसे आपने कोशिका विभाजन में पढ़ा होगा कि जब तक पूरे रिसोर्सेस संसाधन नहीं उपलब्ध हो जाते तब तक जो है कोशिका का विभाजन नहीं हो सकता। तो यहाँ भी अब चूंकि कोशिका का विभाजन हो रहा है तो इसको क्या चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए। तो जो नॉर्मल सेल को जो रिसोर्सेज अवेलेबल होते हैं वो क्या करती हैं, इनसे कंपटीशन करती हैं। तो कंपटीशन में क्या करती हैं, ये जो नॉर्मल सेल के जो रिसोर्सेज है वो उनको ले लेती हैं। तो जो नॉर्मल सेल है वो क्या होती है, भूखे मरती है, मतलब उनको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलता है तो वो क्या होती है, मर जाती हैं। और फिर ये लिम्फ एंड ब्लड के ज़रिए क्या हो रही हैं, दूसरी जगह फैल जा रही हैं और वहाँ पर भी ट्यूमर बना रही हैं। तो ये जो इस तरीके का जो कैंसर होता है वो मेटास्टैटिक होता है और इस तरह के कैंसर को मेटास्टेसिस भी कहते हैं। और जो ये कोशिकाएं जो ट्यूमर बनाती हैं इनको नियोप्लास्टिक सेल्स कहते हैं। दरअसल कहना चाहिए इसमें एक बात गौर करने वाली है कि जब कोशिका का विभाजन होता है तो एक कंट्रोल्ड वे में रहता है, उसमें केंद्रक का कंट्रोल रहता है, किस तरीके से विभाजन होता है वो नियंत्रित ढंग से होता है। और कोशिकाओं का एक गुण होता है कि कॉन्टैक्ट इनहिबिशन का, तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन से वो कॉन्टैक्ट के ज़रिए दूसरी कोशिकाओं के विभाजन को नियंत्रित करती हैं। तो कहना चाहिए कि जो कैंसर वाली जो सेल्स हैं यानी नियोप्लास्टिक जो सेल्स हैं उनमें ये गुण ख़त्म हो जाता है और फिर ये कोशिकाएं जो हैं अनकंट्रोल्ड वे में नियंत्रित तरीके से जो है विभाजित करती हैं और इतना विभाजन करती हैं कि वहाँ पर कोशिकाओं का एक ढेर खड़ा हो जाता है और वो ट्यूमर बनता है।
बच्चों, अब ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कैंसर के कॉजेज़ क्या हैं, कारण क्या है। तो इसके कारण जो है मुख्य रूप से तीन की हम बात करते हैं। वो तीन जो कारक हैं वो बायोलॉजिकल भी हो सकता है, वो फिजिकल भी हो सकता है और वो केमिकल भी हो सकता है। दरअसल ये होता क्या है कि ये जो कार्सिनोजेनिक एजेंट्स कहलाते हैं, इनके ज़रिए जो है वो रासायनिक या कहना चाहिए हमारे बॉडी के संगठन में अंतर आता है। अब उसके आधार पर देखें कि बॉडी में क्या किस तरीके के चेंजेस आ रहे हैं, उस आधार पर देखें तो ये दो तरीके का होता है। एक है म्यूटेशनल कैंसर और दूसरा है वायरल कैंसर। तो म्यूटेशनल कैंसर में क्या होगा कि डीएनए, आप जानते हैं कि डीएनए जो है वो जेनेटिक पदार्थ है, जेनेटिक मटेरियल है। अब इसके जो रासायनिक संगठन में यानी आणविक स्तर पर यदि इसमें कोई चेंजेस आ गए, कोई परिवर्तन आ गया है, जीन म्यूटेट हो गया है, जीन म्यूटेशन आपने पढ़ा है, तो इस तरीके का जो रीज़न है वो क्या बनता है, म्यूटेशनल कैंसर का वो कारण बनता है। अब दूसरा जो बात करते हैं वायरल कैंसर की, तो कुछ इस तरीके के वायरस होते हैं वो भी कैंसर पैदा करते हैं, उसकी चर्चा हम अभी करेंगे। तो असल में ये जो दो भी दोनों जो कारक हैं, बेसिकली कहना चाहिए हमारे जीन में आ, जो नॉर्मल सेल्स हैं, नॉर्मल सेल्स को वो नियोप्लास्टिक सेल्स में, यानी वो जो जीन है उसमें उसको बदलने के लिए प्रेरित करते हैं, यानी कि वो उसको अभिप्रेरित करते हैं एबनॉर्मल सेल डिवीज़न के लिए। तो कहना चाहिए वो जो जीन है उसको ऑन्कोजीन्स कहते हैं। ये ऑन्कोजीन्स ही क्या करता है, एबनॉर्मल ग्रोथ के लिए सेल को अभिप्रेरित करता है। तो ये जो दो कारक हैं, यानी जो दो टाइप्स कहना चाहिए कि एक म्यूटेशनल कैंसर है और एक है वायरल कैंसर। अब बेसिकली ये होता कैसा है इसको हम देखते हैं। तो जैसे अभी हमने बात की थी कि पहले तो फिजिकल क्या ऐसे एजेंट्स हैं, तो फिजिकली में कहना चाहिए कि जैसे रेडिएशंस हैं, ताप है या धुआं है आदि की यदि त्वचा के बाह्य या आंतरिक सतह पर कोई रगड़ हो रही, कोई इरिटेंट्स हो रहा है, तो उसके ज़रिए ये कैंसर हो सकता है। आ, फिर दूसरी बात करते हैं कि निकोटीन के उपयोग से भी ये कैंसर हो सकता है। तो निकोटीन किसमें पाया जाता है, ये देखिए, ये जो आपकी उम्र है ये जानना ज़रूरी है कि तंबाकू जैसे कोई लेता है, सिगरेट पीते हैं, बीड़ी पीते हैं, सिगार पाइप का यूज़ करते हैं, तो उन सब में जो है वो निकोटीन रहता है।
आप जब भी कोई ऐसा एडवर्टाइज देखते होंगे, आप फिल्म में कोई ऐसा पार्ट देखते होंगे किसी को स्मोकिंग करते हुए, बीड़ी पीते हुए या सिगार पाइप के लिए, तो उसमें एक कोटेशन आपको लिखा आता है कि ये जो है स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, हार्मफुल है। तो आपके किसी सिगरेट का पैकेट भी देखा होगा तो उसमें भी यही लिखा रहता है। कहने का मतलब है कि ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए कि इसमें जो निकोटीन है वो कैंसर का कारक हो सकता है। क्योंकि निकोटीन जो है, जैसे कि तंबाकू है, तंबाकू में जो धुएं में जो उसका जो रसायन है वो क्या करता है, लंग कैंसर का प्रमुख कारण बनता है। और हमारे इंडिया में जो है लंग कैंसर बहुत बहुतायत रूप में जो है वो पाया जाता है। अब आप इसका रीज़न भी समझ लीजिए क्यों, क्योंकि निकोटीन का यदि ज़्यादा उपयोग होगा, सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू का यदि ज़्यादा उपयोग होगा तो, तो डेफिनेटली लंग कैंसर के केसेस जो हैं वो ज़्यादा आएंगे ही। तो इसलिए जब ये सब बातें हमें पता है, हमें अपने विवेक का इस्तेमाल करना चाहिए, क्या चीज़ लेनी चाहिए क्या नहीं लेनी चाहिए। तो इसलिए जो है इन चीज़ों को जानना ज़रूरी है। साथ में जो है एक अवेयर के रूप में एक अपने आप को जागृत करके जो है इनसे हम अपने आप को अवॉइड करें। तो जैसे कि ये निकोटिन से भी होता है, हमने अभी बात की, और कुछ कोल एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट से लेड निकलता है, उसके ज़रिए भी कैंसर हो सकता है। अब कुछ कीटनाशक का उपयोग करते हैं, अब जैसे किसान हैं, बहुत ज़्यादा यदि कीटनाशक का उपयोग करेंगे खेतों में, फसलें जो उगाते हैं उनमें जो डिसीज़, जो रोग पैदा करने वाले वायरस बैक्टीरिया हैं, तो उनको ख़त्म करने के लिए वो पेस्टिसाइड्स का यूज़ करते हैं। तो जो वो रसायन है, आप ये समझ लीजिए कि जितने भी फ्रूट वेजिटेबल्स हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या यूज़ किया गया, पेस्टिसाइड्स यूज़ किया गया। तो अब वो पेस्टिसाइड्स जो है हम धोते भी हैं फ्रूट वेजिटेबल्स को, लेकिन कंप्लीटली कहना चाहिए कि वो निकल जाए या आ, वो सॉइल के यानी जो एब्जॉर्प्शन के ज़रिए यदि वो वहाँ तक फ्रूट वेजिटेबल्स तक पहुँच जा रहा है तो आ, उसका कुछ परसेंटेज जो है वो हमारे शरीर में पहुँच सकता है। तो कीटनाशक के ज़रिए भी ये कैंसर हो सकता है। आ, कुछ के शरीर में क्या होता है, आ, कुछ हार्मोन्स हैं आ, या स्टेरॉइड्स हैं, ज़्यादा मात्रा में सीक्रेट हो रहे हैं, जो ज़रूरत है उसके हिसाब से ज़्यादा मात्रा में यदि सीक्रेट हो रहे हैं तभी भी ये कैंसर हो सकता है। या कुछ लोग क्या करते हैं कि कोई हार्मोन कम है तो वो हार्मोन जो है वो बाहर तरीके से लेते हैं, तो बाहर से लेने वाला यानी जो हार्मोन्स या स्टेरॉइड्स है तो वो भी क्या होगा, वो भी कैंसर का एक कारण बन सकता है। आ, फिर एक और डाई वर्कर्स के बारे में जो है उसके बारे में आप सुनिए, देखिए क्या उनको होता है। जो डाई वर्कर्स हैं, आप जानते हैं जो जो भी कपड़े रहते हैं आ, वो वाइट कलर के होते हैं, उनको डाई वर्कर्स क्या करते हैं, डाई करते हैं यानी कलर उसको रंगते हैं। जो भी आप जैसे डाई करने के लिए आप किसी कपड़े को दिया तो वो क्या करते हैं, वो रसायनों का उपयोग करके क्या करते हैं, उसको रंगते हैं। तो डाई वर्कर्स यानी बल्क में जब काम हो रहा है तो बहुत ज़्यादा वहाँ रसायन का उपयोग हो रहा है, तो ऐसे डाई वर्कर्स को ब्लैडर कैंसर जो है वो देखा गया है। तो इस तरीके से कुछ रेस हैं, वो अल्ट्रावायलेट रेस हैं, कॉस्मिक रेस हैं, यूवी ये जो अल्ट्रा और एक्स रेस हैं, तो इन रेस के रेडिएशन से भी जो है वो कैंसर हो सकता है। तो ये बहुत सारे कार्सिनोजेनिक एजेंट्स हैं जिसके ज़रिए जो है आज की परिस्थितियों में कहा जाए इस कैंसर के पेशेंट की जो है वो संख्या क्या हो गई है, बहुत ज़्यादा बढ़ती गई है। अब कुछ वायरस हैं, उन वायरस के ज़रिए भी कैंसर होता है। तो कौन-कौन से वायरस है, दो तीन वायरस की हम बात कर लेते हैं। जैसे एक है पैपिलोमा। ये पैपिलोमा वायरस जो है सर्वाइकल कैंसर प्रोड्यूस करते हैं, यानी सर्वाइकल का वो कैंसर मतलब वो उस तरीके का होता है। और एक है हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, ये भी जो वायरस होते हैं ये लिवर कैंसर बनाते हैं, मतलब लिवर में जो है वो कैंसर जो है वो हेपेटाइटिस बी एंड सी जो है वो वायरस के ज़रिए होता है। और एक और है एपेस्टिन बार है, ये बर्केट लिम्फोमा, ये इस तरीके का कैंसर जो है वो करता है। तो कहना चाहिए तो या तो डीएनए के आणविक स्तर पर यदि कुछ चेंजेस आ रहे हैं, परिवर्तन आ रहे हैं, म्यूटेट हो रहा है, तो ये कैंसर हो सकते हैं। कुछ खाद्य पदार्थों के जरिए भी, जैसे हमने देखा कि निकोटिन के जरिए, लेड के जरिए, कुछ पेस्टिसाइड्स के जरिए, इनके जरिए कैंसर हो सकता है। या फिर कुछ रेडिएशंस हैं, आपको याद होगा या आपके नॉलेज में होगा कि गर्मी के दिनों में जब मई अप्रैल के समय में जब बहुत ज़्यादा कहना चाहिए तेज़ धूप रहती है, तो वो अल्ट्रावायलेट रेस का जो वो रेडिएशन है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो तब जो है कहा जाता है कि अपने आप को बचाना बहुत ज़रूरी रहता है। तो ये जो यूवी जो रेस हैं वो स्किन कैंसर मेलानोमा का कारण बनती हैं। तो इस तरीके से ये कुछ कार्सिनोजेनिक एजेंट्स हैं जिनके ज़रिए जो है ये कैंसर हो सकता है। कैंसर के कॉजेज़ में एक बात आपको शेयर करना चाहूँगी, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय यानी 1939 से जो 1945 में चला था, 1945 तक चला था, और 1945 में जापान के दो शहर हिरोशिमा एंड नागासाकी पर आपको याद होगा एटम बम जो है वो गिराए गए थे। तो उसका जो रेडिएशन था वो इतना ज़्यादा तेज था कहना चाहिए कि उसका जो आ, कहना चाहिए जो इफ़ेक्ट है वो अभी तक भी जो है वहाँ के जनरेशन में मिलता है। मतलब वहाँ की जनरेशन में कहना चाहिए कि ब्लड कैंसर जो है वो अभी तक उसका जो परसेंटेज है वो परिलक्षित होता है और वो जो है उस रेडिएशन के कारण हुआ है। तो इस तरीके से देखा जाए तो ये रेडिएशन जो है बहुत खतरनाक होते हैं। तो अब हम कैंसर के लक्षणों की बात करते हैं। बच्चों, कैंसर जैसी बीमारी जो है कहना चाहिए शुरुआती दौर पे तो पता ही नहीं चलता है। तो बहुत लकी रहते हैं वो लोग जिनको प्राथमिक स्टेज पे, फर्स्ट स्टेज पर जो है उसका पता चल जाता है। इसकी तीन स्टेज होती हैं, first, second and third. Third stage तक पहुँचते पहुँचते तो बहुत ज़्यादा देर हो जाती है। जैसे मैलिग्नेंट कैंसर की हमने बात की थी, ये मतलब शरीर के हर हिस्सों में ब्लड के ज़रिए पहुँच जाता है, जगह जगह पर वो ट्यूमर पैदा करता है। तो चूँकि इसमें कुछ कहना चाहिए दर्द नहीं होता है, कुछ पहचान नहीं हो पाती है, तो इसलिए जो है इसका पता देर से चलता है। तो लेकिन फिर भी यदि हम कुछ लक्षणों को ऑब्जर्व कर लें तो मे भी हो सकता है कि उसके फर्स्ट स्टेज को ही आ, मतलब उसमें पहचान की जा सके। तो क्या-क्या इसके लक्षण होते हैं उसको देखते हैं। तो जैसे कि हमने बात की थी कि इसमें गांठ बनती है, ट्यूमर बनता है, तो ये जो है बिना दर्द का होता है, यानी कहीं किसी भी हिस्से में, जैसे यहाँ गले में कोई गांठ बन गई तो वो गांठ में दर्द नहीं होता है। तो दर्द नहीं होता है तो आम इंसान जो है क्या सोचते हैं कि ऐसी होगा, ऐसी गठान होगी, ऐसे ही कुछ आउटग्रोथ होगा। तो चूंकि ये कैंसर जैसे कहा गया कि इसमें दर्द नहीं है तो आउटग्रोथ हो गई, एबनॉर्मल वहाँ सेल डिवीजन हो रहा है, अनकंट्रोल्ड वे में हो रहा है, तो इसलिए कहा कह रहे हैं कि ये सब चीज़ों को गौर करना ज़रूरी है। तो पहली बात जैसे कि ये असाधारण जो है वो गांठ बनना या किसी शरीर के एक हिस्से का बढ़ जाना, एबनॉर्मल तरीके से वो बढ़ रहा है, तो ये भी आ, कहना चाहिए एक लक्षण में आता है। फिर किसी घाव का न भरना, माने कोई घाव हो गया तो नहीं भर रहा है, तो ऐसे तो शुगर पेशेंट का भी एक ये सिम्टम रहता है कि यदि शुगर वो पेशेंट है तो उसमें भी घाव जो है वो नहीं भरता है, ठीक है। तो कई सारे जो लक्षण हैं वो रिलेटेड भी रहते हैं। बार बार अपच अपच का होना, माने जो खाया है वो प्रॉपरली जो है वो न्यूट्रिएंट्स जो है वो नहीं मिल पाते हैं, या कहना चाहिए वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं। गले में खराबी होना, यदि अल्सर को का इलाज कराया है, अल्सर उसके बावजूद भी वो ठीक नहीं हो रहा है, ये भी एक लक्षण शो होता है। आ, फिर आ, कुछ जो है कि वज़न में अचानक से बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, ये भी एक लक्षण है। और मस्से या तिल जो हैं, इनके आकार में, इनके रंग में यदि कोई परिवर्तन आ रहा है तो इसको भी गौर करना चाहिए। और फिर जो है असाधारण रूप से और कहना चाहिए कि बिना मतलब के कोई जैसे ब्लीडिंग हो रही है किसी भी हिस्से से, तो वो भी जो है गौर करने वाली बात है। खासकर स्पेशली जो वुमेन्स हैं, यदि जिनका मेनोपॉज हो गया है उसके बाद में यदि इस तरह के मतलब हो रहा है तो ध्यान देने वाली बातें हैं। तो इस तरीके से ये कुछ लक्षण हैं। और भी एक लक्षण को जैसे गौर करें, शौच या यूरिनेशन, यूरिन के जाने के लिए जो जो आदतें हैं, मतलब जो हमारा फ्रिक्वेंसी है, यदि उसमें कोई चेंजेस आ रहा है तो भी जो है वो इसका एक लक्षण हो सकता है। तो ये अभी हमने लक्षणों की बात की। इस तरीके से हम आगे जो है उसके और टाइप्स की बात करेंगे। अब हम बात करते हैं कि कैंसर के टाइप्स का मतलब है कि कौन-कौन से अंगों में कहाँ पर होता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है उसके नाम है उसको देखते हैं। तो जैसे एक है कार्सिनोमास, एक कैंसर का टाइप है, ये जो है एपिथेलियल टिश्यू का कैंसर है, यानी एपिथेलियल टिश्यू में यदि होता है तो उसको कार्सिनोमास कहते हैं। एक है सार्कोमास है, ये कनेक्टिव टिश्यू का कैंसर है, और ये जो है कैंसर कहाँ होगा, हड्डियों में है, कॉर्टिलेज में है, ब्लड वेसल्स में है, मसल्स में है, वहाँ पर ये इस तरह का कैंसर होता है। एक है लिम्फोमास है, ये लिम्फेटिक टिश्यू का कैंसर होता है। एक और है लिपोमास है, ये एडिपोज टिश्यू का कैंसर है। एक है ल्यूकेमिया है, इसको ब्लड कैंसर भी कहते हैं। और एक और है लिम्फोमा, इसको भी ब्लड कैंसर का ही ये टाइप है जो लिम्फेटिक सिस्टम को हम आगे प्रतिरक्षा तंत्र में पीछे जो है वो पढ़ के आए कि प्रतिरक्षा तंत्र में बीटा सेल्स और टी सेल्स जो हैं वो लिम्फोसाइट्स हैं, और ये लिम्फोसाइट्स यानी लिम्फेटिक सिस्टम को जो है वो इफेक्ट करता है। तो ये एक प्रकार है। एक सर्वाइकल कैंसर है जो ये आ, कहना चाहिए फीमेल में होता है, सर्वाइकल रीजन में। और एक और है ब्रेन कैंसर है, ब्रेन ट्यूमर है, जो कि बहुत ज़्यादा यदि उसकी आ, कहना चाहिए इंटेंसिटी बढ़ गई तो ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। और एक और कैंसर है प्रोस्टेट ग्लैंड का कैंसर, ये जो है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में प्रोस्टेट ग्लैंड पाई जाती है, उसमें ये प्रोस्टेट ग्लैंड का ये कैंसर होता है। और गौर करने वाली बात क्या है कि ये जो कैंसर है यानी प्रोस्टेट ग्लैंड का जो कैंसर है वो कहना चाहिए काफ़ी दिनों बाद इसका पता चलता है। तो जैसे ओवरऑल हमने और भी कैंसर की भी बात की थी कि चूँकि ये जो है कि इसका शुरुआती दौर पे जो है कहना चाहिए वो सिम्टम नज़र नहीं आता है, लक्षण समझ में नहीं आता है, तो वो बढ़ते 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 वो second stage then third stage में आ जाता है और फिर ऐसे कुछ एबनॉर्मलिटीज़ दिखती हैं, तब जाके वो मतलब दिखता है कि हाँ ये कैंसर है और ये इस तरीके का कैंसर है। डायग्नोसिस की बात करते हैं। अब मान लो जैसे पता चल गया है, कोई लक्षण समझ में आ रहा है, तो आ, उसका पहचान कैसे की जाएगी, आइडेंटिफिकेशन कैसे किया, डायग्नोस कैसे किया जाएगा? तो एक बायोप्सी टेस्ट है। बायोप्सी टेस्ट जो है वो आ, असल में ब्लड में जो है एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी को खोजा जाता है कि ये एबनॉर्मल यानी डब्ल्यूबीसी मिल रही हैं, तो ये हिस्टोलॉजिकल टेस्ट के ज़रिए देखा जाता है। और बोन मैरो के कहना चाहिए बायोप्सी की जांच की जाती है जिसके ज़रिए ये पता किया जा सकता है। और आंतरिक अंगों के यदि उसकी डायग्नोसिस करना है तो कुछ टेक्निक्स हैं, वो जो टेक्निक्स हैं जैसे रेडियोग्राफी है, एक्सरे है, सिटी स्कैन्स है, एमआरआई है, ये टेक्नोलॉजी के ज़रिए भी जो है आंतरिक अंगों में क्या परिवर्तन, क्या चेंजेस आ रहे हैं, कौन से जीन या डीएनए जो है वो म्यूटेट हो रहा है, वो इन टेक्नोलॉजी के ज़रिए ही पता किया जा सकता है। अब हमने डायग्नोसिस की बात कर ली, अब हम बात करते हैं कि इसका ट्रीटमेंट कैसा होगा। तो ट्रीटमेंट में जो है जैसे कि सर्जरी की जाती है, तो सर्जरी में क्या जाता है, अब ये जो सर्जरी है वो तब पॉसिबल है जब वो बिनाइन टाइप का कैंसर हो, यानी एक ही जगह पर यदि वो है, वो आगे और शरीर में और जगह हिस्सों में नहीं फैल रहा है, तो वो यदि एक ही जगह पर है तो सर्जरी के ज़रिए क्या करते हैं, उसको निकाल लेते हैं। दूसरा ट्रीटमेंट जो है वो रेडियोग्राफी के ज़रिए किया जाता है। इसमें क्या करते हैं, रेडिएशन के थ्रू जो हम पर्टिकुलर स्पेस पर वो जो एबनॉर्मल ग्रोथ है वो रेडिएशन के ज़रिए जो है उनको, उनकी को, वो जो कोशिकाओं हैं उनको ख़त्म किया जाता है, नष्ट किया जाता है। इसमें ये ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि जो उसके साथ में लगी नॉर्मल सेल्स हैं उनको नुकसान ना पहुंचे। बट फिर भी इस तरीके के जो ट्रीटमेंट है, कहना चाहिए कहीं ना कहीं कुछ हिस्से में वो नियोप्लास्टिक सेल्स जो हैं, यानी जो कैंसरस सेल्स जो हैं वो बच जाती हैं और फिर से कहना चाहिए कि उसकी फिर से वो ग्रोथ होती है। तो ये एक तरीका है। और कुछ कीमोथेरेपी के ज़रिए, यानी कुछ केमिकल्स के ज़रिए, यानी दवाइयों के ज़रिए भी क्या किया जाता है, इनके प्रभाव को कम किया जाता है। यहाँ ये ध्यान देना है कि ये ख़त्म नहीं होता है, इनके प्रभाव को कम किया जाता है। तो आ, सदा सुहागन, इसको सदाबहार भी कहते हैं, आप जानते होंगे ये आ, जो छोटा सा पौधा है, तो इसके ज़रिए जो है दो दवाइयाँ जो हैं, ये एक है विंसिक्रिस्टिन और एक है विन ब्लास्टिन है, ये दो दवाइयाँ तैयार की जाती है। तो इसके ज़रिए देखा जाता है कि ये जो है कि इसका प्रभाव कम किया जा सकता है। कुछ और भी दवाइयाँ हैं जैसे कि हैं एक्टिनोमाइसिन और डॉक्सो ब्रिसिन है, ये भी जो है ये दवाइयाँ इसके लिए ली जाती हैं। आ, कहना चाहिए कि ये जो कैंसर है उसका प्राथमिक स्टेज पर ही इलाज संभव है। यदि सेकंड थर्ड आ जाता है तो बहुत मुश्किल हो जाती है। और मैलिग्नेंट कैंसर जो है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। जैसे अभी हमने बात की थी कि कैसे कौन-कौन से टिश्यूज़ में, यानी शरीर के हर हिस्सों में ये हर हिस्से को प्रभावित करता है, हर जगह ये पहुंच जाता है, वहाँ जाके ट्यूमर बनाएगा, वहाँ ट्यूमर बनाया तो अब कितने जगहों पर जाकर जो है इसका रेडिएशन किया जाए, दवाइयाँ इसके लिए ली जाएँ, तो कहना चाहिए बाद के स्टेजेस में जो है सब कुछ जो है वो ला इलाज कहना चाहिए हो जाता है। तो फिर वो जैसे जैसे बढ़ता जाता है और फिर आखिरी में जो है वो डेथ हो जाती है। तो कोशिश हम क्या कर सकते हैं, ये चैप्टर के माध्यम से आप ये समझने का प्रयास करिए कि जितने भी बीमारियों की बातें की जा रही हैं वो एक जनरल नॉलेज आपके पास रहे एंड then आप भी अवेयर रहें और फिर अपने परिवार में, अपने जो परिचित हैं रिश्तेदारों में भी आप इस तरीके को, इस अवेयरनेस को आप बढ़ा सकते हैं और ख़ुद भी स्वस्थ रह सकते हैं, अपने वातावरण को, पर्यावरण को भी स्वस्थ रख सकते हैं और साथ ही जो है कि दूसरे लोगों को भी आप अवेयर करके स्वस्थ रख सकते हैं।